ठंडियों का मौसम हो और गाजर का हलवा ना हो, ऐसे कैसे हो सकता है? तो hello friends, welcome to my channel. तो आज हम बनाने वाले हैं ठंडियों का स्पेशल गाजर का हलवा, और वो भी बहुत ही कम टाइम में। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक पैन, उसमें डाला है मैंने एक चम्मच देसी घी और उसमें मैं डाल रही हूँ 500 ग्राम कटे हुए गाजर। गाजर जब लाते हैं बाज़ार से तभी टेस्ट करके लाए कि मीठी होनी चाहिए और कलरफुल होनी चाहिए। कलर ना हो तो चलता है, लेकिन मीठी होनी चाहिए टेस्ट में। अब हमें इसे बराबर के छोटे साइज़ में कट करके इसे चार से पाँच मिनट तक फ्लेम, हाई फ्लेम में भूनना है। इसे भूनते समय आप कहीं पे ना जाए, क्योंकि ये गाजर का हलवा बहुत झटपट प्रिपेयर होने वाला है। फिर उसके बाद ये भून चुका है तो मैं इसे ट्रांसफ़र कर लूँगी कुकर में। मैं ये चाहूँ तो ये प्रोसेस मैं कुकर में भी कर सकती थी, लेकिन मुझे आपको अच्छी तरीके से दिखाना था, इसलिए मैंने पैन में किया। उसके बाद हम इसे कुकर में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो ये अच्छी तरीके से कुक हो चुका है, लेकिन स्मैश करने जैसा कुक नहीं हुआ है। तो इसके लिए हम कुकर में डालेंगे एक कप दूध। एक कप दूध डालिए, उससे ज़्यादा मत डालिए, बिकॉज़ कैसे होता है जब हम लिक्विड की चीज़ें कुकर में ज़्यादा डालते हैं तो वो सीटी करते समय बाहर निकलती है, तो वो चीज़ हमें नहीं चाहिए कि हमारा दूध वेस्ट हो। फिर उसके बाद हमें लीड लगा के इसे तीन सीटियाँ करनी है। तीन सीटी करने तक इसे रुकें और फिर इसे ठंडा होने दें। एक बार तीन सीटी हो जाएगी तो इसे ठंडा होने के बाद निकालिए। ये आपको अभी ऐसा दिख रहा है, हमारा जो कैरेट है मतलब गाजर है वो अच्छी तरीके से कुक हो चुका है। तो मैं इसे स्मैशर से स्मैश कर लूँगी और मैंने इसे पैन में ट्रांसफ़र कर लिया है। आप सोचेंगे कि हम मिक्सर से भी कर सकते हैं, लेकिन हमें गाजर का हलवा दानेदार चाहिए तो उसके लिए हमें स्मैश ही करना पड़ेगा। फिर उसके बाद मैंने इसमें डाला 150 ग्राम चीनी। आप चाहे तो कम और ज़्यादा कर सकते हैं इसकी क्वांटिटी। फिर उसके बाद हमें इसे अच्छी तरीके से मिक्स करना है जब तक चीनी अच्छे से इसमें पिघल के मिक्स नहीं हो जाती। उसी के बीच में यहाँ पे मैं डाल रही हूँ 100 ग्राम खोया, इसे खवा भी कहते हैं, तो इसे डाल लेंगे हम, क्योंकि हमने दूध का इस्तेमाल कम किया है और हमारे गाजर के हलवे की रेसिपी जो है वो बहुत डायरेक्ट है, तो इसलिए मैं यहाँ पे खवा का इस्तेमाल कर रही हूँ। अब चीनी जैसे जैसे कैरेमल हो रही है वैसे वैसे इसका कलर बदलते जा रहा है और कुछ ही मिनटों में इसका कलर इस तरीके का हो गया, डार्क ऑरेंज की तरह। हमने यहाँ पे कोई कलर का इस्तेमाल नहीं किया है। जैसे जैसे चीनी पिघलती है वो कलर चेंज करते जाती है और वही चीज़ हमें गाजर के हलवे में देखने को मिलता है। तो मैंने एक कढ़ाई में थोड़ा सा घी डाल के मैंने ड्राई फ्रूट्स इससे अच्छी तरीके से गोल्डन होने तक भून लिया है और उसी को हम गाजर के हलवे में डालने वाले हैं, क्योंकि गाजर के हलवे में बहुत सारे ड्राई फ्रूट्स जाते हैं जिससे इसका टेस्ट जो है बहुत इन्हांस हो जाता है। तो चलिए हमारा जो गाजर का हलवा है वो रेडी हो चुका है। तो मैं इसे निकाल लेती हूँ बाउल में। जब तक मैं इसे बाउल में निकाल रही हूँ, आप फटाफट मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग रेसिपी आपके लिए लाती रहूँ। और चैनल को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और ट्राई करने के बाद कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching.